हेलो फ्रेंड्स, SK rasoi के नए वीडियो में स्वागत है आपका। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे चीनी और Mungfali Ka Pitha बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। तो पिठा बनाने के लिए हमने लिया है मूंगफली। मूंगफली हमने 200 ग्राम लिया है और जितना हमने मूंगफली लिया है ना उतना ही हमने चीनी भी लिया है। तो चीनी भी हमने 200 ग्राम ही लिया है। अब हम गैस को ऑन करेंगे और कढ़ाई चढ़ा देंगे। तो ये हमने गैस को ऑन करके कढ़ाई चढ़ा दिया है। कढ़ाई गर्म होने के बाद हम इसमें डाल देंगे मूंगफली को। अब मूंगफली को हम अच्छी तरह से भुनेंगे। तो ये मूंगफली में दरारी आ गई है अच्छी तरह से। तब हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे हम निकाल लेंगे एक कपड़ा पे और इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम कपड़ा को फोल्ड करेंगे और हल्के हल्के हाथों से इसे हम मसलेंगे ताकि इसका जो छिलका है ना अच्छी तरह से छूट जाए। तो देखिए मूंगफली का छिलका अच्छी तरह से छूट चुका है। तब हम इसे निकाल लेंगे एक थाली में और इसे हम हल्का हल्का उछालेंगे तो इसका छिलका आसानी तरह से निकल जाएंगे। तो ये हमने मूंगफली के सभी छिलके को निकाल दिया है। अब हम ले लेंगे एक मिक्सर जार। तो मिक्सर जार हमने ले लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे मूंगफली को और जो हमने चीनी लिया था ना उस चीनी को भी हम इसी में डालेंगे। इसका ढक्कन बंद कर देंगे और इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो ये हमने चीनी और मूंगफली को अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसे निकाल लेंगे एक कटोरी में। तो ये हमने मूंगफली और चीनी के पाउडर को निकाल लिया है। अब हम इसमें डालेंगे मलाई। तो हमने इसमें फ्रेश मलाई यूज़ करना है। तो 2 चम्मच हमने मलाई लिया है और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। मलाई डालने से ना इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो हमने ले लिया है चावल का आटा। चावल का आटा हमने लिया है 500 ग्राम। इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर चम्मच से मिक्स करेंगे। हमने इसमें गर्म पानी का यूज़ किया है। चावल का आटा को गूँथने के लिए गर्म पानी का ही यूज़ करें। हमने चम्मच को हटा दिया। अब हाथ से इसे अच्छी तरह से गूँथेंगे। जैसे हम गेहूं का आटा गूँथते हैं ना उसी तरह से आटा को गूँथ कर हम एक डो तैयार कर लेंगे। अब हम इसका लोई बना लेंगे। सभी लोई को हम एक साइज का ही बनाएंगे और इसे हम चिकना करेंगे। और उंगली की मदद से इसमें हम थोड़ा सा गड्ढा बनाएंगे।
अब हम इसमें चम्मच की मदद से मूंगफली और चीनी का जो हमने बनाया था ना फिलिंग, उसे भर देंगे और इसे हम अच्छी तरह से बंद करके चिकना कर देंगे। फटा हुआ नहीं होना चाहिए फ्रेंड, वरना क्या होगा ना, चीनी और मूंगफली का जो हमने फिलिंग भरा है ना वो पानी में निकल जाएंगे। इसीलिए इसका जो मुंह है ना अच्छी तरह से हम बंद करेंगे और चिकना कर देंगे। इसी तरह से हम सभी लोई को भर लेंगे। तो ये हमने सभी पिठा को भर लिया है अच्छी तरह से। अब हमने ले लिया कढ़ाई और कढ़ाई में हमने डाला है पानी को और गैस ऑन कर दिया है और पानी में उबाल भी आ चुका है। तब इसमें हम डाल देंगे पिट्ठा जितना कि इसमें जा सके। तो इसमें हमने टोटल सिक्स पिट्ठा डाला है और उबाल आने के बाद हम इसे ढक देंगे। ढक कर इसे हम दस मिनट के लिए पकाएंगे। पाँच मिनट हो चुका है तो इसे हम थोड़ा सा चला देंगे और फिर से इसे हम ढक देंगे। पाँच मिनट और हम इसे पकाएंगे। तो देखिए दस मिनट हो चुके हैं और देखिए पिट्ठा ऊपर में आ गए हैं। इसका मतलब पिट्ठा अंदर से अच्छी तरह से पक चुके हैं। तब हम इसे निकाल लेंगे। इसी तरह से हम सभी पिट्ठा को बनाकर रेडी कर लेंगे। बहुत टेस्टी बनते हैं, आप भी ज़रूर बनाइए, एक बार इसे ट्राई करिए। तो ये हमारा पिट्ठा बनकर रेडी हो चुका है। तो हम कट करके दिखाते हैं। तो देखिए ये पिट्ठा कितना टेस्टी बनकर रेडी हुआ है और बहुत स्पंजी बनते हैं, एकदम सॉफ्ट। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ऐसे ही नए नए रेसिपी के लिए। फिर मिलती हूँ अगली वीडियो में। Thanks for watching.